यह हमारा है आज माधि का टॉपिक ठीक है केंद्री प्रवित्ति के अंतरकत यह दूसरा हमारा टॉपिक है जिसके अंतरकत हम माधिका की गढ़ना करते हैं तो वही मैंने आपको बताया जो फंड़ामेंटल रूल्स की हमारे पास तीन प्रकार की स्रेडिया होती हैं पहली स्रेड़ी को individual series या साधारन स्रेड़ी कहते हैं ठीक है साधारन स्रेड़ी कहते हैं और जब स्रेड़ी में केवल x की value given होती है another कोई information नहीं दिया होती तो उस स्रेड़ी को हम लोग साधारन स्रेड़ी के अंतरगत calculate करते हैं दूसरा आपके पास साधारन स्रेड़ी होती है विच्छिन स्रेड़ी या साधारन स्रेड़ी ठीक है नाम याद रखना जरूरी होता है इसके अंतरगत आपको information जो given रहती वो x तथा f given होती है और तीसरा आपके पास होता है आसाता स्रेड़ी या आविच्छिन स्रेड़ी जिसे continuous series के नाम से जानते हैं तो इसमें आपका class interval given है ठीक है class interval given रहता और आपको आवर्ति दी रहती है ठीक है तो ये तीन प्रकार का data होता है जो हमको जिनकी हमको गणना यहाँ पर करनी होती है अब एक point याद रखना जब हम साधरन स्रेड़ी जब हम साधरन स्रेड़ी की बात करते हैं तो साधरन स्रेड़ी के अंतरगत सबसे पहले जो हमारा data दिया रहेगा उसकी माधिकार निकालने के पूर इसको re-order करेंगे ठीक है चाहे वो ascending order करें चाहे हम descending order करें यानि उसको या तो हम बढ़ते करम में data को लेंगे या हम लोग घटते करम में data को लेंगे या हम लोग घटते करम में data को लेंगे घटते करम में ठीक है यह सबसे पहले हमको करना होगा अब देखो यह जब हम कर लेंगे तो फिर हम देखेंगे कि कितने हमारे total number है n की value किया है अगर n की value sum होती है तो फार्मूला हमारा एन बाई टू ठीक है एन बाई टू यह हो जाएगा प्लस एन प्लस वन बाई टू यह वापद लगेगा ठीक है टू वापद इसको भी ब्रेकट वापद और अपॉन टू हो जाएगा तो यह सम के लिए फार्मूला है और अगर आपके पास बी सम है तो बी सम का जो फार्मू 2 हो जाएगा तो यह point आपको याद रखना होगा ठीक है यानि आपको sum अगर आपका n है नंबर आपदा जो आपके पास information है वो sum में है तो आप यह पहला लगाओगे और दूसरा अगर भी sum है तो यह लगएगा आपका n प्लस 1 बाइ 2 लगएगा लेकिन सबसे पहले साधरान स्रेड़ी में आपको उसे re-order करना बहुत important होता है तो आपको re-order तो करनी ही करनी होगी ठीक है तो मैं अभी आपके साथ 77 स्रेड़ी का कैसा data solve किया जाता इसके भी समय मैंने चर्चा किया चलिए मेरे पास एक information given है एक example हम आपके साथ solve कर रहे हैं और उस example को आप देखिएगा तो example में एक class है उसमें कुछ बच्चों ने number पाएं एक बच्चे ने 18 नमबर एक बच्चे ने 10 नमबर एक बच्चे ने 19 नमबर एक ने 20 एक ने 17 एक ने 16 एक ने 19 एक ने 8 नमबर एक ने 11 नमबर एक ने 13 नमबर पाएं ठीक है तो ये information मेरे पास given है अब इस information के आधार पर बताईए कि हम कैसे काम करेंगे ठीक है तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि हमें सबसे पहले इन देखना होगा कि कितने स्टुडेंट की information यहाँ पर given है तो मेरे पास एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नव दस यह टेन स्टुडेंट है तो सबसे पहले आप री ओर्डरिंग करिए री ओर्डर में चाहे तो आप बढ़ते क्रम में लगा लीजिए ascending order में या आप descending order में लगा लीजिए ठीक है तो चलो हम बढ़ते क्रम में लगाते हैं बढ़ते क्रम में याद रख लिए लगाते वक्त आप उस नंबर को काड़ दीजिएगा ताकि क्या हो जाए repetition of the number ना होने पाए तो सबसे पहले मैं आठ को लिखा मैंने आठ लिख दि यह 13 आपका हो जाता है आपके पाद 13 के बाद आपका हो जाता है 16 16 मैंने लिखा 16 को मैंने कट किया अगला हो जाता है 18 18 को मैंने लिखा फिर अगला है मेरे पास 17 18 17 18 and आपके पास दो बार 19 है दो बार 19 है दो बार 19 एंड 20 एक बार है ये लो मैंने इसको ascending order में पूरे डेटा कर लिया ठीक है आप descending भी कर सकते हो बड़ा डेटा फिसे छोटा डेटा फिसे छोटा डेटा ये भी आप कर सकते हो अब आप आपने कितना क्याउंट किया था एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नौ द देखिए 10 है यानि n का मान कितना है 10 है यानि 10 स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन हम को दी गई है किस में साधारण स्रेणी की रूप है ठीक है अब हम क्या करते हैं यह सम है तो सम का फार्मूला मैंने आपको बताया था कि जब आपका मीडियन कैल्कुलेट किया जाता हो सम होत होता है n by 2 वापद प्लस n प्लस 1 वापद प्लस n प्लस 1 वापद ठीक है अपन 2 होता है यह फार्मूला आप यूज करोगे ठीक है एन का मान कितना है 10 एन का मान है 10 by 2 2 वापद प्लस 10 by 2 वापद बते 2 अब क्या होगा 10 वापद पांच वापद प्लस 5 वापद शठा पद शठवा पद, बते 2 अब पांच वापद का उसा है तो देखो पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद पांच वापद तो 16 है पांचुवा पद, तो मैंने यहां लिख लिया 16, प्लस, छठुवा पद क्या है? 17 है छठुवा पद, यह पांचुवा पद है, और यह आपका छठुवा पद है, तो मैंने इसको 17 लिख दिया, बटे 2 कर दिया, तो क्या हो जाएगा? 13, 6 में 13, और आपका 2, 13, 33 by 2, कि आपका 6, 5, 16 दिसमलों, 5 एंसर आ जाता है, और यह है मीडियन की वेल, किसके अंतरगत? साधारन स्रेणी की अंतरगत, ठीक है, अगर साधारन स्रेणी के अंतरगत, आपकी जो वेलू है, इविन है, और उसके अंतरगत, आपका जो वेलू, एन का मान है, उस पर आपको फार फार्मूले को implement करना, सम के लिए मैंने बताए, दूसरा फार्मूला लगता है, and विसम के लिए आपका जो फार्मूला होता है, वो बदल जाता है, चलिए, मैं एक विसम का question आपके साथ कर लेता हूँ, एक classroom है, मैंने example लिया example लिया, एक classroom है, उसमें एक बच्चे को 10 number, दूसरे बच्चे को 20, तीसरे बच्चे को 13, चौथे बच्चे को 8, 17, 16, 19, 18, 17 ठीक है, ये number आपको मिले हैं, कोई subject है, 20 का test हुओ, और उस 20 के test में ये number मिले हैं, चलो, आप हम क्या करते हैं, इनों को पहले, सबसे पहले, re-ordering करेंगे तो सबसे हम मैं छोटे से उत्ठाता हूँ, 0, 8, next आपका, इसको मैंने cut कर दिया, फिर मैंने 10 को लिया, फिर मैंने 10 को cut किया, फिर next है 13, तो 13 को मैंने लिया, 13 को cut किया, फिर next है 16, 16, फिर 17, फिर आपका है 18, फिर आपका है, नहीं, हाँ, 17, 17 दो बार है, 17 दो बार है फिर है आपका 18, फिर आपका है 20, तो देखो कितने नंबर हुए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, एक और नौ होना चाहिए, क्या हुआ कोई नंबर मिसी हुआ, 90, अच्छा, 90 मिसी है, 90 and 20, ठीक है, 90 and 20, तो देखो, एन का मान कितना है, यहाँ पर 9, यानि आपका एन जो है, वो बी सम है, एन आपका यहाँ पर बी सम है, तो फार्मूला क्या लग जाता है, जब मीडियन निकालने के लिए जो फार्मूला होता है, एन प्लस 1 बाई 2 हो जाता है, तो आपका एन कितना है, 9, 9 प्लस 1 बटे 2, तो आपका हो जाएगा 10 बटे 2, तो फिफ्त हो जाता है, पांचवान नमबर जो होगा, फिप्त जो नमबर होगा, यहां पे याद रखना, टी एंस लगाना निवार होता है, टी या वन वार लगाना निवार होता है, तो पांचवान, बच्चे मैं बताओ 90% कॉपियों में EC को answer बना देते, 5th यानि 5th 5 is the answer, no, 5th जो आपके पास place पर number है, that is the answer, तो 5th place पर कौन सा number है, तो 1, 2, 3, 4, 5, यानि 17 है 5th place पर number, तो ये 15, जो 5th place पर है, 17 will be answer, ये 17 जो है, वो उसका appropriate answer होगा, ठीक है, ये answer आपका होगा, another नहीं answer आपका होगा, ये point आपको देखना पड़ेगा, तो ये मैंने आपके साथ discuss किया, यदि आपका number 20 है, तो, चलो, ये हमने बताया, आपको साधान सेंडी के अंतरगत, if your आपका जो number है, total, वो, वो, एन कमान positive होगा, ये इसको इंग्लिस में कहा होगा, किसको, किसको, साधारम सेंडी को, individual series, मैं बता तो रहूंग बार-बार, individual series, discrete series, मैंने शुरूम पढ़ाया, आपको सारी चीज़े बताएं, यहाँ पर, individual series, discrete series, continuous series, तीन प्रकर की series होती है, अब आके आते हैं, अब आके आते हैं, असातत स्रेडी, जिसे हम लोग अविछिन स्रेडी भी कहते हैं, जिसे हम discrete series भी कहते हैं, इसमें आप जानते हो कि X और F की value given होती है, तथा X की value given होती है, तो इस तरह के जो data होता है, उस data में जो आप निकालोगे, तो उसमें के वल फार्मूले भी यह change होता, ठीके, जैसे साधरन स्रेडी के अंतरगत, individual series के अंतरगत, N by 2 प्लस N by 2 प्लस 1 था, वो change होकर के N by 2 के रूप में convert हो जाएगा, यही आपका साधरन स्रेडी के अंतरगत होगा, यह विच्छिन स्रेडी है, इसमें साधरन स्रेडी है और यह आपका विच्छिन स्रेडी है, दोनों स्रेडियों के लिए हमको ऐसा मिलेगा, ठीके, तो चाहे वो साधरन स्रेडी हो, चाहे वो विच्छिन स्रेडी हो, जिसे ह हम लोग डिस्क्रीट सीरीज कहते हैं डिस्क्रीट सीरीज के अंतरगत आपके फार्मूले में यह चेंजेज पॉसिबल है ठीकी यह चेंजेज होंगे अब चलिए कैसे हम इसका कल्कुलेशन शंपादित करते हैं देख लेते हैं कि इफ द इनफॉरमेशन एक्स एंड एफ इन बच्चे हैं पांच बच्चे हैं चालीस नंबर पाने वाले कितने बच्चे हैं चाय बच्चे हैं पचास नंबर पाने वाले कितने बच्चे हैं दो बच्चे हैं साड़ नंबर पाने वाले कितना बच्चा है एक बच्चा है ठीक है तो यह हमारे पास एक्स की वैलू दी रहती है और F की वैलूटी रहती है तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं इसका calculation शंपादित करते हैं लेकिन सबसे पहले इसमें हमको क्या निकालना होता है cumulative frequency जिसे हम लोग CF के नाम से जानते हैं that is called क्या होता है संचाई बारम भरता ठीक है cumulative frequency के नाम से जाना जाता है and we generate the cumulative frequency row हम लोग जो होते हैं row generate करेंगे cumulative frequency तो कैसे generate की जाती है यह frequency table से generate की जाती है frequency table आप देख सकते हो 2, 3, 5, 6, 2, 1 तो यहां पर 2 तो यह आपका हो जाएगा 2 2 में से 3 add करोगे तो क्या हो जाएगा 5 पांच में से पांच एट करोगे तो क्या हो जाएगा दस ठीक है दस में 6 एट करोगे तो 16 16 में 2 एट करोगे तो 18 18 में 1 एट करोगे तो 19 तो इस तरह करके क्यों समझ नहीं पा रहा हूँ अब कहना क्या रहा हूँ प्रस्क्राइब में नहीं निकालेंगे अधर चेंग सेम फार्मूला थोड़ों लगा देंगे इसमें यह rule है कि आपको cumulative frequency के आधार पर निकलना होगा तो अब हम लोग क्या करते हैं frequency को add कर लेते हैं frequency को add कर लेते हैं इसको जब आप add करोगे तो 19 आ जाएगा 19 आ जाता है अब हमारे पास क्या होता है यह है 19 b sum तो आपका बी सम का फर्मूला ये लगेगा ठीक है तो आपका हो जाएगा 19 प्लस 1 बाइ 2 तो आपका हो जाएगा 20 बाइ 2 आएगा 10 तो 10 पद है ठीक है दसवा नंबर है तो दसवा नंबर कुमलेटिव फ्रेक्वेंसी में सर्च करो दो के पास 10 नहीं हो सकता है पांच के पास 10 नहीं हो सकता हाँ दस के पास 10 हो सकता है तो ये नंबर है जिसमें हमको ये 10 नंबर मिल रहा इसी के सामने एक्स रोपे आजाएए एक्स रोपर आने के बाद मुझे जो एक्स में 30 मिला है इसके सामने ये आपकी median की value होगी ये जो 30 होगा यही median होगा और यही answer होगा cumulative frequency के जरिये हमको अनुमान लगता कि वो कहाँ पर number इस्थिथा है तो ये number hint करने के लिए हम लो cumulative frequency generate करते है और cumulative frequency हम देखते हैं कि हमारे पास जो number आया है वो किस number को hint कर रहा है तो जैसे 10 है तो हम उसमें 10th number ढूणेंगे suppose that अगर 11 भी होता था हम इसी को select करते है because 10 जो number होता हो इसके पास already उपलब दे यानि इसके पास जो आपका 10 है वो 11 अगर 11 होता तो उससे slower number है तो ये automatic यहाँ पर हमको मिल जाता तो इस प्रकार बच्चे होते हैं वो 5 लिखकर cancer चले आते हैं कि उसके सामने उनको frequency दिखाई पड़ने लगता है नहीं हमको frequency नहीं हमको x में हर्दम सर्च करना x row में आप जब सर्च करोगे तो आपको ये number मिलेगा और इसको हमको लिखना होगा तो ये median है सतत स्रेडी का विच्छिन स्रेडी का या discrete series का इस method से हम लोग निकालते हैं अब आपके पास आया third तीसरा जिसको हम कहते हैं आसातत आसातत स्रेडी जिसको कहते हैं अविच्छिन स्रेडी अविच्छिन स्रेडी जिसे continuous series के नाम से जानते हैं ठीक है continuous series के नाम से हम इसको जानते हैं इसमें आपको x की value नहीं दी जाती और दूसरी चीज इसमें भी यही फार्मूला लगेगा जो विच्छिन में लगा है बस एक additional formula लगेगा वो फार्मूला मैं solve होते वक्त ही बता कि कौन सा फार्मूला additional लगेगा तो चलो हमारे पास class interval given है और आपके पास frequency जीरो से 10 नंबर पाने वाले class में 2 बच्चे हैं 10 से 20 नंबर पाने वाले 4 बच्चे हैं 20 से 30 नंबर पाने वाले 6 बच्चे हैं 30 से 40 नंबर पाने वाले 8 बच्चे हैं 40 से 50 नंबर पाने वाले 3 बच्चे हैं 50 से 60 नंबर पाने वाले 1 बच्चा यह information मुझे दी है that is in the class interval और मुझे frequency की रूप में दी गई है अब हम क्या करना है सबसे पहले media के अंतरगात हमको cumulative frequency generate करने होगी cumulative frequency row generate करने होगी तो cumulative frequency generate करने के लिए मैं frequency table की help लूँगा frequency table क्या है 2 तो 2 को मैं add it लिख लूँगा 2 में 4 को add करूँगा 2 में 4 को add करूँगा तो मेरे पास हो जाएगा 6 6 में 6 को add करूँगा तो मेरे पास हो जाएगा 12 12 में 8 को add करूँगा तो मेरे पास हो जाएगा 20 20 में 3 को add करूँगा तो मेरे पास हो जाएगा 23 23 में 1 को add करूँगा तो हो जाएगा 24 तो यह आप इसको भी जोड़ोगे frequency को तो यह भी 24 आएगा इसका मतलब होता है कि यह आपका जो number है वो sum है और sum का formula हम जानते हैं कि sum का formula क्या होता है कि n by 2 होता है n by 2 यह 24 बटे 2 यह बारा बारा हुआ जो number होगा वोगो बताएगा अब बारा हुआ number पे हम लोग जब देखते हैं सर्च करते हैं तो cumulative frequency में चीजों को सर्च किया जाता है कहां पर cumulative frequency में तो चलो cumulative frequency में सर्च करते हैं तो 2 के पास 12 नहीं हो सकता 6 number के पास 12 नहीं हो सकता यस 12 के बाद 12 12 के पास 12 हो सकता है तो यह जो 12 है यह आपको यह number मैच कर गया तो cumulative frequency के अंतरगत इसके सामने हम रोपर चलते हैं मैं थोड़ी सी इंक चेंज करूं ताकि चीजे तो इसके सामने जो आपके पास number होते हैं frequency में उनको आप सेड़ कर सकते हैं box में ले सकते हैं अब क्या होता है यह देखिए ना अब 20 है मेरा किकी x में सर्च करना होता बट यहां पर x तो नहीं है तो इसमें आप एक additional formula लगेगा यह जो 20 है class interval में इसको L1 बोलते है lower limit जो आपका 30 है वो L2 है इसके सामने क्या है frequency है F है ठीके और उपर इसके frequency के हर दम frequency 6 है और इसके जस्ट उपर वाले number को हम C कहते हैं ठीके तो इस तरह आपको marking कर लेनी होगी क्योंकि मुझे class interval में असातर स्रेणी के अंतरगत हम लोग median को calculate कर रहे हैं तो असातर स्रेणी के अंतरगत जब median को calculate करते हैं तो हमको lower limit मिलती है ठीके अपर limit मिलती है frequency मिलती है and C कामान मिलता है ठीके तो चलो अब हमारे पास formula हो जाता है median is equal to L1 plus L2 minus L1 upon F bracket में आपने यहां पर sum का formula लगाया तो n by 2 लिखा जाएगा लेकिन अगर आपने यहां पर n plus 1 by 2 लिखा भी sum वाला formula तो यह formula उठकर के यहां लिख जाएगा तो n by 2 मैंने लगाया है ठीके अगर n plus 1 by 2 लगाता तो वो लिख किया जाता minus C तो यह formula बन जाता है median का ठीके चलो सारी values आपके सामने हैं पूट कर देते हैं तो सारी values को पूट करते हैं तो L1 आपका है 20 plus L2 minus L1 30 minus 20 upon frequency कितनी है 6 n by 2 हम निकाल चुके हैं 12 n by 2 हम निकाल चुके हैं 12 और C का 1 हम निकाल चुके हैं 4 जो frequency के उपर होती है minus 4 तो क्या हो जाएगा 20 plus 10 by 6 into 12 में से 4 गए 8 हो जाएगा ठीके कट कर लो तीन आपका 2 त्याइश है 2 चौको 8 यह भी कर सकता है 40 बटे 3 तो हो जाएगा 20 plus 40 बटे 3 तो 3 बटे 3 तो आपके पास हो जाएगा 23.33 तो यह आपका answer होगा ठीक है इस तरह हम लोग answer को इसके अंतरगत find out करते हैं answer हम लोग calculate करते हैं तो यह था आपका जो प्रसंद था वह असातत स्रेणी के अंतरगत कैसे calculate करते हैं अब इसमें एक advance version है कुछ conditions के साथ है लेकिन वह condition के साथ मैं अगली class में बताऊंगा कि कुछ conditions होती है जो special conditions होती है ठीक है उनी special condition में कुछ ऐसे characteristics आपको दिखाई पड़ेंगे जहां पर question में कुछ error दिखाई पड़ता है वो error अभी आपने ढूर पा रहे हो बट वो error भी आ जाते तो उन error वाले questions को कैसे solve करते हैं वो हम आगे जब आपके साथ discuss करेंगे तो आप बताएंगे आप यहां तक किसी को कोई problem हो तो जरूर बताए मुझे